जैहिन दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आप इक अपने यूटूब चैनल में दोस्तों अगर आप इंडियन आर्मी में बढ़ती होना चाहते हो तो आपकी रेली बढ़ती दोजार गुनीज की आच चुके जी हां दोस्तों अभी भी जो बारते सेना है दोस्तों उन्होंने जो अपने साइड है और ओफिसली साइड उस पे दोस्तों एड़र्टाइजमेंट डाल दिया गया है दोस्तों अब मैं बता दूँ आपको इसमें आपकी एज 18 से 23 विर सो होनी चाहिए साथ में दोस्तों योक्या तक है और 8 वी और 10 वी और 12 पास होगी ओनलाइन 6 अपरेल किये बीना ही रहे जाते है तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में उसी के बारे में सारी चर्चा करने वाले कि कौन कौन सी पोछšों के यह बर्ती होने वाली यह बर्ती रलिध कहां आउजित की जाएगी तो दोस्तों आपcribe ले बर्ती साथ बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर ताकि दोस्तों आपको आग्यानेवल वीडियो के नोटिपिकेशन मिलते रहे क्योंकि दोस्तों हम कोई भी न्यू रिकूट्मेंट रेली आयुजित की जाती है एड़ोटाइजमेंट आता है उसका शेडूल में रेली बर्ती का जो शेडूल है वो ओपीसिली दोस्तों डाला जाता तो सबसे पहले हम आपको अपडेट करवाते हैं तो आप चैनल जूरू सब्सक्राइब कर लिए ताकि जैसे ही आपकी रेली बर्ती आईजित की जाए तो उसके रिगार्डिंग कोई नोटिपिकेशन आये तो सबसे पहले आपको अपडेट उसकी मिलती रहे त चलो दोस्तो वीडियो स्टार्ट करते देखते हैं तो दोस्तो आप यहां देखते हो तो यह उपी सिली नोटीस है जो मैंने डाउनलोड कर लिया सबसे पहले हम बात करते हैं रजिस्टेशन प्रोसेस की तो दोस्तो रजिस्टेशन प्रोसेस जैसा कि मैंने आपको सबसे पहले बता दिया है कि रजिस्टेशन है वो आपका यहां आप देख सकते हो 6 अपरेल से 20 मई के 20 में आपका रजिस्टेशन होने वाला है दोस्तो अब हम बात करते हैं कौन-कौन सी आपके पोस्टों की यह भरती आउजित की जाएने वाली यह साथ में एक अपरेल 2002 के बीच में आपकी एज होनी चाहिए अगर हाइट की बात करें तो हाइट एक 70 होनी चाहिए वेट 50 kg के अबाव होना चाहिए आपके चेश्ट है वो 77 cm नोर्मल होना चाहिए और प्लस 5 cm फुलाव के साथ में होना चाहिए अगर दोस्तों एजूकेशन क्वाल रेजुएट हो या फिर आप 12 पास हो तो आप इसका फॉम एपलाई कर सकते हो अब दोस्तों बात करतें दूसरी पोस्ट है शोल्जर टेक्निकल टेक्निकल की बात करें दोस्तों आप यहां देख से तो आपकी एज 16 से 23 साल के बीच में होने चाहिए शोल्जर जो टेक्निक है इसमें सोल्जर टेक्निकल जो नर्सिंग इसिस्टेंट हो उसकी भी पोस्ट आई है इसमें आपकी एज 17 से 23 साल होने चाहिए हाइट और चेस्ट वो सेम यह दोस्तों जैसा जीडी का है सेम है केवल आपकी एजुकेशन क्वालिपिकेशन में जरूर चेंज है इसमें 10 प इसमें आपकी एज 17 से 23 साल के बीच में होना चाहिए और आप 20 प्लस टू पास होने चाहिए और मिनिमम्म दोस्तों आपके 50% मार्क्स होने जरूरी है अब हम बात करते हैं दोस्तों सोल्जर ट्रेडमेन की तो ट्रेडमेन दोस्तों 8 पास और 10 पास दोनों की इसकी वेकन से से आईए 10 पास की बात करें तो दोस्तों यहां आप देखे तो 10 पास और इर्ध पास दोनों की केवल आपके 33% मार्क्स होने चाहिए ईज क्रेटर हैं दोस्तों साड़ी सत्रा साल से देज साल के 20 में आपकी एज होने चाहिए अब दोस्ते हम बात करनेते आपकी रेली है दोस्तों वो कहां आउजित की जाने वाले सबसे उपरा में या देखे तो आर्मी रिक्रूटर्मेंट रेली हैल्ड एट एर राज की है सारीरिक सिक्षन महावीद दाले जोदपूर राजस्तान में दोस्तों ये रेली बरती से बड़िया त्यारी करके दोस्तों आप सेना में सामिल हो सकते हों अब आम बात करते हैं ओनलाइन रजिस्टेशन दोस्तों ओनलाइन रजिस्टेशन की जैसा कि मैंने आपको पहले भी बता दिया 6 अपरेल से आप यहां देख सकते हो 6 अपरेल से आपका ओनलाइन जो रजिस आप यहां देखे तो rally recruitment rally will be held to eligible candidate कौन-कौन इसके eligible हो सकते तो आप यहां देखे तो बाड मेर बासवाडा जैसल मेर जालोर जोधपूर डुंगरपूर पाली परताफगड शिरोही उद्यपूर डिस्टिक soldier gd soldier technical soldier nursing assistant soldier कलरक and soldier trade men की दोस्तों यह बढ़ती होने वाली आप यहां देखे तो बढ़ती कहां होगी तो यहां राजकिय जो शारीक सिक्षन माविदाले है जोधपूर रास्तान वहां पर यह rally आईजित की जाने वाली है दोस्तों इसके लावा इसमें और भी कहीं देर की है जो इसमें सामिल हो सकते हैं बार्ड मेर बास्वाडा जैसल मेर जालोड जोधपूर डूंगरपूर पाली परताबगड शिरोई और उदेपूर के जो अभयारते हैं दो इसमें बाग ले सकते हैं तो दोस्तों इसक्रिन एक जुलाई दोजार गुनिष राजकिय सारिरिक जो सिक्सर महाविदा ले वहाँ पर यह रेली आईजित की जाने वाली है तो दोस्तों आपकी रेली बढ़ती है वो एक जुलाई से दस जुलाई के बीच में चलने वाली है अगर आप इसके एलिजेबल है तो इंडियन आर्मी की जो ओ आपको अच्छे लगी होगी अगर अच्छे लगी तो वीडियो लाइक जरूर कर दीजेगा दोस्तों और अगर आप हमारे यूटूब चैनल पर प्रेस टाइब विजिट कर रहे है तो चैनल सब्सक्राइब कर साथ बेल आइकन जरूर जरूर प्रेस कर ले ताकि दोस्तों हम सबसे पहले आपको अपडेट करवाते हैं चाए टीय आर्मी हो चाए इंडियन आर्मी की रेली भरती हो उसकी आपको अपडेट मिलती रहेगी तो चलो दोस्तों इस टूडियो में इतना ही मिलते है नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय बारत